सुप्रिया शिनेत ने योगी को खूब सुनाया तब्यत खराब हुई और सामने वाला डॉक्टर निकलत तो अगर खून की जरुवत है और देने वाला मुसल्मान हुआ तो क्या योपे के योगी सरकार में दुकानों पर नाम के साथ मालिक का नाम लिखनी को अनिवार एक कर दिया गया है जिसके बाद उवे पक्षी पार्टियों के निशाने पर योगी अदितनाथ आ चुके हैं खुद पीजबी के कैसा योगी पार्टियों ने इस आदेश को गलत बताया है इसको लेकर कॉंग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रिनेत ने वीडियो जारी कर जबर्दस निशानसादा है और कहा कि अगर आपको कभी खून की जरुद पड़े और देने वाला मुसल्मान निकल जाए तो आप क्या करेंगे कभी तवित खराब हो और डॉक्टर मुसल्मान निकल जाए तो भी क्या करेंगे आप आईए सुनते हैं इनके इस बयान को एक गरीब रहडी वाले को आदेश है कि वो अपना समान अपने नाम की तक्ति लगा कर ही बेच सकता है ऐसा इसलिए किया जा रहा है जिससे कावडिया किसी मुसल्मान फल वाले से फल खरीद के न खाले या किसी मुसल्मान के धाबे या होटल पर खाना न खाले जब बैठे बिठाई कुछ नाहू करने को तो नफरत का छोका लगाना बीजेपी की आदत बन चुकी है लेकिन कुछ सवाल जरूर कौधते हैं भगवान न करें जरूरत पढ़ जाए और सामने एक ही डॉक्टर हो और वो मुसल्मान हो तो क्या आप इलाज नहीं कराईएगा जरूरत पढ़ जाए और खून से ही जिंदगी बच सकती हो और सामने वाला एक मात्रव्यक्ती मुसल्मान हो तो क्या उसका कून नहीं लीजेगा अगर इन रेडियों पर बबलू, मुन्ना, गुड्डू लिखा रहेगा तो क्या कीजिएगा, उनसे समान खरी दियेगा या नहीं खरी दियेगा असलियत ये है और ये कितनी बड़ी विडंबना है कि ये उन कावडियों के साथ किया जा रहा है जो भगवान शिव पर अर्पित होने वाले जल को चढ़ाने और लेने जा रहे है ये जो धर्म के नए-नए स्वयमगू ठेकेदार बने है ये धोंगी, ये तो ना हमारे धर्म को समझते है ना भगवान शिव की विराटता को क्योंकि मेरे महादेव, मेरे भगवान शिव, किसी भी गरीब की पेट पर नात पढ़ने से बिलकुल प्रसन नहीं होगे असलियत ये है कि ये वो डर्बोक सरकारे और प्रशासन ऐसी कारवाई करते हैं जो अपनी विफलताओं को इनके पीछे छुपाना चाहते है मुसल्मान के एकनॉमिक बॉयकॉट की असलियत को समझिए उनके बहिशकार की असलियत को समझिए और साज़श को समझिए क्योंकि ये वो ही जाहिल है जो अयोध्या हारने के बाद सबसे पहले हिंदूों के बहिशकार की बात करने लगते है अरे कितनी नफरत फेलाईएगा कभी तो जोडने की बात करिए इस देश ने इतना बड़ा संदेश दिया अभी तक कुछ समझ में नहीं आया चलिया आएगा समझ में क्योंकि मेरा देश महबबत का देश है मेरा देश जोडने वाला देश है नफरत का बाजार मत लगाईए क्योंकि सेव अब्दुल बेचे या अनिल बेचे उससे फर्क नहीं पड़ता है सेव मीठा होना चाहिए और कितना भी नफरत का बाजार लगाईए जीत तो महबत की ही होगी हर हर महादेव बेरहाल आपको बताते हैं कि या अदेश सभी के लिए चाहे सामने वाला हिंदू हो या मुसल्मान सरकार का कहना है कि इससे सुची था और लोगों की आस्ता बनाए रखने का तरीका माना जाए बेरहाल इसको लेकर आपकी प्रतिकरिया क्या होगी हमें कमेंट बॉक्स में प् बॉक्ष्चण